नमस्कार, DDNews पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना नैयर। खबरों को विस्तार से जानें उससे पहले आइए नजर डाल लेते हैं सुर्खियों पर। राष्ट्रपति के अभिभाषण प्रस्ताव पर आज राज्यसभा में जवाब देंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कल लोकसभा में कांग्रेस को बताया परजीवी, कहा अब उसी भाषा में मिलेगा कांग्रेस को उसकी हर साजिश का जवाब। हाथरस के सत्संग हादसे में 116 लोगों की मौत, फरार बाबा की तलाश तेज। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज हाथरस पहुंचकर अधिकारियों से लेंगे जानकारी। हादसा स्थल पर भारी पुलिस तैनात। असम में बाढ़ से हालात बदतर, लाखों लोग प्रभावित। मुख्यमंत्री ने पानी में डूबे काजीरंगा नेशनल पार्क का किया निरीक्षण। गुजरात के कुछ हिस्सों में भी बाढ़ जैसे हालात, आगे भी भारी बारिश की चेतावनी। आज से नई दिल्ली में ग्लोबल इंडिया एआई समिट 2024 की मेजबानी करेगा भारत। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव करेंगे उद्घाटन। समिट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े हर पहलू पर होगी चर्चा। अंतर्राष्ट्रीय खबरों में कजाकिस्तान में आज से एससीओ शिखर सम्मेलन। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर करेंगे भारत का प्रतिनिधित्व। अफगानिस्तान के हालात और रूस यूक्रेन संघर्ष पर भी चर्चा होने की उम्मीद। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को हश मनी मामले में मिली राहत। न्यूयॉर्क के जज ने 18 सितंबर तक टाला सजा का ऐलान। खेल की खबरों में विंबलडन के दूसरे दिन महिला एकल में बड़ा उलटफेर। गत विजेता वोंड्रोसोवा पहले दौर में हुई बाहर। पुरुष एकल में जोकोविच ने दूसरे दौर में बनाई जगह। और अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राज्यसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर सदन में पेश किए गए धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब देंगे। राज्यसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव को लेकर विस्तार से चर्चा की जा चुकी है, जिसमें नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और नेता सदन जगत प्रकाश नड्डा दोनों अपना भाषण दे चुके हैं। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर राज्यसभा में नेता सदन जेपी नड्डा ने कल कहा था कि हमारी सरकार किसानों के लिए लगातार काम करने वाली है और हम उनकी मदद तब तक करते रहेंगे जब तक वह पूरी तरीके से आत्मनिर्भर नहीं हो जाते। इसी सिलसिले में हमारी सरकार ने किसानों को लगातार आर्थिक मदद दी है और यह जारी भी रहेगी। जबकि नेता प्रतिपक्ष द्वारा सदन में आरएसएस को लेकर की गई बयानबाजी पर सदन में हुए तीखे विरोध के चलते उन्हें अपना बयान वापस लेना पड़ा था। लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर प्रधानमंत्री के जवाब के बाद चर्चा समाप्त हो गई और लोकसभा कल अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई।
प्रधानमंत्री मोदी के भाषण के बाद लोकसभा की कार्यवाही कल अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर नेता सदन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चर्चा का जवाब दिया। कहा कि तीसरी बार जनादेश मिलना लोकतांत्रिक विश्व के लिए बहुत बड़ी और महत्वपूर्ण और साथ ही गौरवपूर्ण घटना है। प्रधानमंत्री ने साथ ही कहा कि हिंदुओं पर झूठा आरोप लगाने की साजिश हो रही है। उन्होंने राहुल गांधी के हिंदुओं विरोधी बयान पर भी उन्हें आड़े हाथों लिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि सोची समझी रणनीति के तहत हिंदू समाज विरासत नीचा दिखाना, अपमानित करना और मजाक बनाया जा रहा है।
हिंदू सहनशील है, हिंदू अपनत्व को लेकर के जीने वाला समूह है। इसी कारण भारत का लोकतंत्र, भारत की इतनी विविधताएं, उसका वैविध्य की विराटता आज उसी के कारण पनपी है और पनप रही है। आदरणीय सभापति जी, गंभीर बात है कि आज हिंदुओं पर झूठा आरोप लगाने की साजिश हो रही है, गंभीर षड्यंत्र हो रहा है। आदरणीय सभापति जी, आदरणीय सभापति जी, ये कहा गया हिंदू हिंसक होते हैं, ये है आपके संस्कार, ये है आपका चरित्र, ये है आपकी सोच, ये है आपकी नफरत इस देश के हिंदुओं के साथ। ये करने में आदरणीय सभापति जी, ये देश शताब्दियों तक इसे भूलने वाला नहीं है।
और अब बात हाथरस में हुए हाहाकार की। उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले में सिकंदरा राऊ क्षेत्र में आयोजित एक सत्संग में मची भगदड़ में अब तक 116 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि दर्जनों लोग घायल हैं। घायलों का अलीगढ़ और हाथरस के अस्पतालों में इलाज चल रहा है। पुलिस ने आयोजकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। हादसे के बाद से भोले बाबा फरार हैं, पुलिस उसकी तलाश कर रही है। बाबा नारायण हरि का फोन भी बंद आ रहा है। माना जा रहा है कि बाबा हाथरस सीमा से बाहर है। लोगों की सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। हेल्पलाइन नंबर है शून्य पाँच सात दो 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 सात शून्य चार एक यानी कि zero five seven two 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 seven zero four one और साथ ही शून्य पाँच सात दो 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 सात शून्य चार दो zero five seven two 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 seven zero four two number पर कॉल करके जानकारी ली जा सकती है। इस घटना पर मृतकों के परिजनों ने अपने को खोने का दर्द बयां किया है।
बच्चे की उम्र समथिंग साढ़े तीन साल है। ये मेरा भतीजा लगता है। हम लोगों को तब पता लगा जब जैसे बहुत से लोग अपनी गाड़ियों पर पहुंच चुके होते हैं और ये काफ़ी टाइम तक नहीं पहुंचे हुए होते हैं, तो ढूंढने तलाशने के बाद में तो फिर वहाँ पता लगता है कि बहुत से लोगों की डेथ हो गई है। तो हमने सोचा शायद कहीं ऐसा तो नहीं है ये, और वहाँ सुनने में भी आ रहा था कि बहुत से लोग गंभीर भी हैं। माँ का अभी तक कोई पता नहीं है।
मेरी पत्नी डेथ हो गई। गांव की एक हमारी चाची आई और एक बहन जी आई हमारे गांव की, और हमारी बेटी भी आई जब तो सुरक्षित पहुंच गई घर। जो तीनों खत्म है गई जी।
हाथरस हादसे का जायजा लिया हमारे संवाददाता नीरज सिंह ने।
मेरे पीछे जो जगह आपको दिखाई दे रही है ये वही जगह है जहाँ पर सत्संग हो रहा था और उस सत्संग में भगदड़ मचती है और सौ से ज़्यादा जो लोग हैं उस भगदड़ का शिकार हो जाते हैं और बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो घायल हैं। कुछ लोग इस समय हमारे साथ मौजूद हैं जो यहाँ पर थे और अंदर जाकर देख रहे थे कि किस तरह की स्थिति है। अच्छा, ये जो बाबा है वो क्या करता था और बड़ी संख्या में यहाँ पर जो लोग हैं किस तरह के प्रवचन होते थे, क्या इसका बैकग्राउंड क्या है?
ये एक कांस्टेबल था पहले, ये सिपाही के बाद में फिर ये, अ, कुछ ऐसे ही करने लगा तंत्र मंत्र, फिर इसके बाद इसने ढोंग फैलाना स्टार्ट कर दिया और भोली भाली जनता को अपने आप को, अ, साकार विश्वहरि और अपने आप को भगवान कहने लगा और कहने लगा कि जो कुछ भी हूँ मैं हूँ और मेरी आस्था मेरी शरण में आइए और मैं आपको कष्ट दूर कर दूंगा, गरीबी दूर कर दूंगा, आपके बच्चे की नौकरी नहीं लग रही नौकरी लगा दूंगा, सब कुछ ऐसी बातें करता था कि, अ, जो कुछ भी हूँ मैं हूँ और मेरी कृपा है, मैं साकार विश्वहरि हूँ। इसने कई अपने नाम बदल दिए और ये ऐसे ही लोगों को मिसगाइड करता रहा, बीसियों साल से गरीब लोगों को परेशान करता रहा और लोग इसकी इतने ब्रेन वॉश कर दिया इसने कि लोग इसके दीवाने हो गए और जहाँ भी ये जाता था तो इसके पीछे बहुत भीड़ भागती थी।
अच्छा, आप, आपने भी इसके बारे में सुना था?
ये लोग गुमराह हो रखे थे अंधविश्वास में और कहते थे, पब्लिसिटी करते थे कि सत्संग सुनने से किडनी ठीक हो जाती हैं, अंधे लोग भी आंखें ठीक हो जाती हैं। बहुत सारा दुष्प्रचार होता था और ये पेड वर्कर भी थे इनके पास जो तनख्वाह तनख्वाह लेकर के काम करते थे और पूरी तरह से अंधविश्वास, पाखंड पूरी तरह से इन्होंने फैला रखा था।
अभी जो डेथ की जो रिपोर्ट भी आ रही है उसमें महिलाओं की संख्या और बच्चों की
सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है, क्योंकि इस सत्संग से महिलाओं का बड़ा क्रेज था।
महिलाएं सबसे ज़्यादा इसमें आती थी। अगर उनके जीवन साथी मना करते थे उपरांत वो नहीं मानती थी, इतनी दीवानी हो चुकी थी। और हम देखते थे अलीगढ़ में भी जब कभी आ-, आना होता था तो महीनों पहले से महिलाएं अपनी सेवाएं देती थीं और कितनी भी गंदी जगह होती थी वो इतना साफ सफाई और इतना अच्छा बना देती थी, बड़ा डेकोरेशन के साथ। यहाँ।
तो ये आपने देखा जो स्थानीय लोग हैं वो बता रहे थे कि किस तरीके से जो बाबा है वो लोगों को गुमराह करता था, तमाम तरह की बीमारियां दूर करने का वायदा करता था, उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर करने की बात करता था। लेकिन आज जब हादसा हुआ है, बड़ी संख्या में भगदड़ हुई और जिसमें अभी तक की जो जानकारी निकल कर आ रही है 100 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई है। कैमरामैन शारदा के साथ नीरज सिंह, DDNews, Hathras.
तो बेहद ही हृदय विदारक ये घटना। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज हाथरस के घटनास्थल का दौरा करेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घटना की जांच के आदेश भी दे दिए हैं।
इस पूरे मामले की जांच के लिए हम लोगों ने एडिशनल डीजी आगरा की अध्यक्षता में मंडलायुक्त तो अलीगढ़ को शामिल करते हुए एक टीम बना करके उन्हें अविलंब रिपोर्ट उपलब्ध कराने के लिए कहा है। घटना को देखते हुए प्रदेश के मुख्य सचिव और डीजीपी वहीं पर कैंप कर रहे हैं। प्रदेश सरकार के तीन मंत्री चौधरी लक्ष्मी नारायण जी, श्री संदीप सिंह जी, श्री असीम अरुण जी, ये तीनों लोग वहां पर घटनास्थल पर ही कैंप करके घायलों को उपचार आदि की व्यवस्था में लगे हुए हैं।
बढ़ते हैं अब अगली खबर की ओर। आज से नई दिल्ली में ग्लोबल इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 की शुरुआत होना है। 3 और 4 जुलाई को होने वाले इस शिखर सम्मेलन का उद्घाटन केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी, रेलवे और सूचना एवं प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव करेंगे। इसके साथ ही सम्मेलन को इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी, वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री जितिन प्रसाद भी संबोधित करेंगे। जिम्मेदार कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि एआई के विकास को बढ़ावा देने की इसकी प्रतिबद्धता को रेखांकित करने के कारण यह शिखर सम्मेलन भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और अब बात मानसून की। असम में बाढ़ और बारिश में से भारी तबाही मचाई हुई है। डिब्रूगढ़, नगांव, गोलाघाट समेत कई और जिले पानी में डूब गए हैं। असम के 19 जिलों में फिलहाल बाढ़ और भारी बारिश के कारण स्थिति गंभीर है। तिनसुकिया जिले के लाइका दोधिया के लोगों का जीवन बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। वहीं काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में बाढ़ की स्थिति गंभीर बनी हुई है। यहाँ एक सौ सड़सठ शिविर पानी में डूब गए हैं। कल असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने गोलाघाट जिले के बोकाघाट में बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री ने काजीरंगा नेशनल पार्क में भी बाढ़ की स्थिति की समीक्षा की।
भारतीय सेना ने खराब मौसम के बावजूद असम के तिनसुकिया के बोर फकियाल गाँव के बाढ़ प्रभावित इलाकों से बुजुर्गों, महिलाओं और बच्चों सहित 50 से अधिक लोगों को बचाया है। इसके अलावा सेना ने लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया है। साथ ही इन लोगों को भोजन, पानी और साथ ही दवाइयां उपलब्ध कराई गई हैं। वहीं गुजरात के जूनागढ़ में भी भारी बारिश के चलते सड़कों पानी में डूब गई हैं। इसके कारण 29 गांवों का संपर्क कट गया है। एनडीआरएफ की तरफ से जूनागढ़ के केशोड़ में बाढ़ में फंसे लोगों को के रेस्क्यू के लिए एक टीम भेजी गई है। फिलहाल स्थिति नियंत्रण में है। मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों में गुजरात में भारी बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया है। उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ भी भारी बारिश के कारण मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया है। अगले चार से पांच दिन में उत्तर पश्चिम, पूर्व और पूर्वोत्तर भारत में मानसून के और अधिक सक्रिय होने की संभावना है। शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ का चौबीसवां शिखर सम्मेलन आज से कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में शुरू होगा। दो दिन तक चलने वाले इस सम्मेलन में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे। इस सम्मेलन में अफगानिस्तान की स्थिति, रूस यूक्रेन युद्ध और एससीओ सदस्य देशों के बीच समग्र सुरक्षा सहयोग को बढ़ावा देने पर चर्चा होने की उम्मीद है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना पहुंचे हैं। डॉक्टर जयशंकर ने कजाकिस्तान के उप प्रधानमंत्री एवं विदेश मंत्री मूरत नूर्टलेव से मुलाकात की। उन्होंने एससीओ परिषद के राष्ट्राध्यक्षों के शिखर सम्मेलन की मेजबानी और व्यवस्थाओं के लिए अपने कजाकिस्तानी समकक्ष का आभार जताया। इस दौरान दोनों नेताओं ने भारत और कजाकिस्तान के बीच बढ़ती रणनीतिक साझेदारी और विभिन्न प्रारूपों में मध्य एशिया के साथ भारत की बढ़ती भागीदारी पर चर्चा हुई। इसके अलावा क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर भी चर्चा हुई। यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं और खबरों के साथ।
स्वाद से सबको दीवाना कर दे, दीवाना कर दे।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
मैं क्या जी सब जानते हैं, जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
हम्म।
चुटकुला समझ नहीं आया?
समझ तो ये नहीं आता कि खेत धान का या खरपतवार का।
तो इसमें समझना क्या है दोस्त, ले आओ धान के खरपतवारों का स्पेशलिस्ट ग्रीन लेबल। आईआईएल के ट्रैक्टर ब्रांड का ग्रीन लेबल, धान के खरपतवारों का स्पेशलिस्ट।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत। आइए बढ़ते हैं अब अगली खबर की ओर। भोपाल एम्स को वैसे तो 960 बिस्तरों का अलॉटमेंट है, लेकिन स्थानीय स्तर पर कुशल प्रबंधन के चलते यहाँ 1260 बिस्तरों की सुविधा मरीजों को मिल रही है। इतना ही नहीं, परिसर में अब 150 बेड्स का सीसीयू भी बन रहा है, जिसको ट्रॉमा सर्विस से जोड़ा गया है, जिससे आने वाले समय में 70 बेड और जुड़ जाएंगे। ये जानकारी भोपाल एम्स के कार्यकारी निदेशक अजय सिंह ने DDNews संवाददाता आदित्य श्रीवास्तव से खास बातचीत में दी है।
भोपाल एम्स में मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और भोपाल एम्स की कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मरीजों को आसानी से उनको स्वास्थ्य लाभ मिल सके। 960 का अलॉटमेंट जो है वो बेड्स का भोपाल एम्स के पास है, जिसको उसने बढ़ाकर एक अच्छे कुशल प्रबंधन के जरिए अगर कहें तो 1200 से ज़्यादा बेड्स तक वो पहुंच चुका है। कैसे ये संभव हो पाया है? अजय सिंह जी हमारे साथ मौजूद हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं भोपाल एम्स के। सर
जी, जितने भी एम्स 2012 में बने थे, छः एम्स, सबको 960 बेड का ही अलॉटमेंट था। हम लोगों भी के पास भी 960 ऑफिशियली बेड स्ट्रेंथ है, लेकिन बहुत सारा एरिया जो कि कम यूटिलाइज होता था और मरीजों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तो हम लोगों को ये परेशानी फेस हम करने लगे कि उनको रखने के लिए यदि हम उनको वापस करते हैं, बहुत दूर से पेशेंट आते हैं, तो बहुत ही उनका सेटिस्फेक्शन लेवल जो है वो कम हो जाता है। तो हम लोगों ने उन सारे जो स्थान जो कि कम यूज़ थे उनको हम लोगों ने मरीजों के भर्ती करने के लिए जो है बदल दिया। और सबसे अच्छी बात यह है कि हम लोगों ने, चाहे वो डॉक्टर्स हों, चाहे वो रेजिडेंट हों, चाहे वो नर्सिंग हों, हमने उन्हीं लोगों के मदद से बिना कोई एक्स्ट्रा मैन पावर मांगे हमने ये 1260 बेड हैं वो हम लोग चला रहे हैं। आज हमारे पास 1260 बेड ऐसे हैं जिसमें ना सिर्फ मरीज़ लेट सकते हैं बल्कि उनमें ऑक्सीजन, सक्शन और जितनी भी इम्पॉर्टेंट से ज़रूरत होती है वो सारी चीज़ें हमारे इन बेड्स पे हैं।
सर, अपेक्स पीडियाट्रिक सेंटर के लिए आपको निन्यानवे करोड़ के आसपास का बजट मिला है। सर, कैसे ये काम करेगा और क्या इसके फ़ायदे होंगे आने वाले समय में?
इस सेंटर का जो आपने बोला अपेक्स पीडियाट्रिक सेंटर का खोलने का पर्पज़ ये है कि अभी जो नया कंसेप्ट आ रहा है कि बच्चों से चाहे किडनी हो, चाहे उनका हार्ट का हो, चाहे उनकी आई हो, सभी चीज़ें अब जो हैं एडल्ट से अलग बच्चों का इलाज होना चाहिए। जो हम हॉस्पिटल पीडियाट्रिक सेंटर बना रहे हैं ये एक मात्र पूरे इस रीजन का एक ऐसा हॉस्पिटल होगा, एक छत के नीचे आने के बाद चाहे ओपीडी दिखानी हो, चाहे ब्लड की जांच करानी हो, चाहे सीटी स्कैन हो, एमआरआई हो, भर्ती हो, आपको कोई भी चीज़ है, आपको कहीं पे भी दौड़ के जाने की ज़रूरत नहीं है, उसी एक सेंटर में आप पूरा देख सकते हैं। इवन ऑपरेशन भी आवश्यकता है तो ऑपरेशन थिएटर भी उसी में होंगे।
ये इमरजेंसी केसेस का फुटफॉल बहुत ज़्यादा यहाँ पर है, उसको कैसे मैनेज किया जा रहा है और क्या आपको लगता है कि उस पर एक कुछ मैनेज करने की आवश्यकता है?
देखिए, हमारे पास इस समय इमरजेंसी जो है वो बहुत ही स्ट्रेस उस पे है और हम लोग बेड तो बढ़ा रहे हैं।
बहुत शुक्रिया सर दूरदर्शन न्यूज़ से बातचीत के लिए। अजय सिंह जी हमारे साथ मौजूद थे, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं भोपाल एम्स के। कैमरामैन चंद्रमोहन के साथ आदित्य श्रीवास्तव, DDNews, भोपाल।
आइए अब अंतर्राष्ट्रीय खबरों का रुख कर लेते हैं। न्यूयॉर्क के जज ने हश मनी मामले में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की सजा को 18 सितंबर तक के लिए टाल दिया है। इससे पहले सजा 11 जुलाई तक के लिए तय की गई थी, जो कि 15 जुलाई को होने वाले रिपब्लिकन पार्टी के नेशनल कन्वेंशन से कुछ दिन पहले था। ट्रंप ने यह तर्क देने का मौका मांगा कि उन्हें अभियोजन से छूट मिलनी चाहिए थी, क्योंकि 1 जुलाई को अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था कि राष्ट्रपति आधिकारिक कृत्यों के लिए आपराधिक अभियोजन से छूट के हकदार हैं। केन्या के मोम्बासा में पुलिस ने राष्ट्रपति विलियम रूटो की इस्तीफे की मांग कर रहे प्रदर्शनकारियों पर आँसू गैस के गोले दागे। मोम्बासा में सैकड़ों लोगों के शांतिपूर्ण मार्च निकाला गया, जिसमें वे राष्ट्रपति रूटो के इस्तीफे की मांग कर रहे थे। इसी दौरान प्रदर्शनकारियों पर हैंडगन से किसी ने हमला कर दिया। स्थानीय मीडिया के अनुसार कुछ प्रदर्शनकारी घायल हो गए और उन्हें अस्पताल में ले जाया गया। केन्या में कर बढ़ाने और बाद में उसे वापस लेने के बाद भी पिछले एक सप्ताह से जारी हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही। पेरू की राजधानी लीमा में एक तेज गति से आ रही वैन के टैक्सी से टकरा जाने से तीन लोगों की मौत हो गई है। मृतकों में दो महिलाएँ और एक साल का एक युवक शामिल और एक पंद्रह साल का युवक शामिल है। सीसीटीवी कैमरे में सरकारी वैन के टैक्सी से टकराने के बाद रेलवे पटरी पर गिरने की तस्वीरें कैद की गईं। मौके पर से चालक और खलासी दोनों भाग गए। वहीं घायल हुए अन्य लोगों को इलाज के लिए नजदीक के अस्पताल में ले जाया गया है। खेल की खबरों में साल के तीसरे ग्रैंड स्लैम विंबलडन के दूसरे दिन एक बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। महिला एकल में गत विजेता चेक गणराज्य की मार्केटा वोंड्रोसोवा पहले दौर में हारकर प्रतियोगिता से बाहर हो गई हैं। उन्हें स्पेन के जेसिका बुजाश मान, मानेरे ने सीधे सेट में 6-4, 6-2 से हराने में सफलता पाई। वहीं यूक्रेन की एलिना रायबाकिना ने आसान जीत के साथ विंबलडन के दूसरे दौर में स्थान बना लिया है। चौथी वरीयता प्राप्त रायबाकिना ने एलिना गैब्रियला रूस को सीधे सेट में 6-3, 6-1 से हराया। आज पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस मनाया जा रहा है। इस दिन का उद्देश्य प्लास्टिक मुक्त दुनिया बनाना और पुनः इस्तेमाल योग्य विकल्पों को बढ़ावा देना है। प्लास्टिक से प्रकृति के लिए खतरा बढ़ता जा रहा है, क्योंकि हर साल दुनिया भर में करीब 400 मिलियन टन प्लास्टिक कचरा पैदा हो रहा है। आप देखिए इस खास रिपोर्ट को। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए अनुमति। अगला कार्यक्रम आप देखेंगे नया सवेरा मेरे और मेरी सहयोगी आंचल के साथ। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।
अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस हर साल 3 जुलाई को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य एकल उपयोग वाले प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल को खत्म करना है। ये जरूरत उन खतरनाक आंकड़ों को देखते हुए है जो पृथ्वी पर जीवन के लिए खतरा उत्पन्न कर रहे हैं, क्योंकि हर साल तकरीबन 400 मिलियन टन प्लास्टिक कचरा पैदा होता है। 3 जुलाई 2008 को यूरोप ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक बैग के खिलाफ जीरो वेस्ट यूरोप अभियान शुरू किया था। 2014 में भारत ने स्वच्छ भारत मिशन शुरू किया। 2015 में यूरोपीय संघ ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक बैग के उपयोग को कम करने के लिए कुछ निर्देश भी पारित किए। 2019 में PM Modi ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल न करने का आह्वान किया। 1 जुलाई 2022 को भारत ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध लागू किया था। पिछले कुछ वर्षों में इस आंदोलन ने गति पकड़ी है। कई देशों ने प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लागू किए हैं। भारत अब प्लास्टिक के उपयोग को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2019 में लाल किले की प्राचीर से अपने स्वतंत्रता दिवस के भाषण में लोगों से एकल उपयोग वाले प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल बंद करने का आह्वान किया था।
मैं स्टार्टअप वालों को, टेक्नीशियंस को, उद्यमियों को आग्रह करता हूं कि हम इन प्लास्टिक के रिसाइकल के लिए क्या करें। जैसे हाईवेज बनाने के लिए प्लास्टिक का उपयोग हो रहा है, ऐसी बहुत सी विधाएं हो सकती हैं, लेकिन जिसके कारण अनेक समस्याएं पैदा हो रही है, उससे मुक्ति के लिए हमने ही अभियान छेड़ना होगा।
भारत देश भर में प्लास्टिक के उपयोग को रोकने के लिए प्रतिबद्ध रहा है। वर्ष 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत की थी। तब से लेकर अब तक मंत्रालय द्वारा अधिसूचित एकल उपयोग वाले प्लास्टिक वस्तुओं पर प्रतिबंध लगाया गया है। पर्यावरण संरक्षण के लिए 2022 में लागू कार्यक्रम के तहत भारत भी अभिनव पैकेज अपना रहा है।
ये जो जैकेट है ये रिसाइकल मटेरियल का है, लेकिन ये रिसाइकल मटेरियल की भी विशेषता है। इसकी विशेषता ये है, जो टेलर के यहाँ कपड़े के टुकड़े निकलते हैं, ये सारा वेस्ट इकट्ठा किया हुआ है। फिर जो पुराने कपड़े हैं उसको भी इसमें लिया हुआ है और 30-40% वेस्ट प्लास्टिक बोतल को लिया हुआ है और उन सबको रिसाइकल करके ये कपड़ा बना है।
सालाना लगभग 400 मिलियन टन प्लास्टिक कचरा उत्पन्न होता है। ये आंकड़ा 2024 और 2050 के बीच बासठ प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है। इस प्लास्टिक कचरे का अधिकांश हिस्सा पर्यावरण में लीक हो जाता है, खासकर नदियों और महासागरों में, जहां ये छोटे कणों, माइक्रोप्लास्टिक या नैनोप्लास्टिक में टूट जाता है और मृदा और जल के माध्यम से ये मानव शरीर में पहुंच जाता है और स्वास्थ्य के लिए एक बड़ी समस्या बन जाता है। इसीलिए इस अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस पर आइए हम अपने दैनिक जीवन में पुनः प्रयोग वाले विकल्पों को अपनाने का संकल्प लें और पर्यावरण को सुरक्षित करने की दिशा में छोटे कदम अपने स्तर पर उठाएं।
दीपिका महतो की रिपोर्ट, DDNews.